रंग बिरंगी दुनिया में कई रहस्य, अंतरिक्ष की इस रंग बिरंगी दुनिया में कई रहस्य छिपे हुए हैं। सौर मंडल में स्थित सभी ग्रह की अपनी एक विशेशता भी है। किस ग्रह को लेटा हुआ ग्रह कहा जाता है। ऐसा ही एक ग्रह है, जिसे अंतरिक्ष का लेटा हुआ ग्रह कहा जाता है. इस ग्रह का नाम अरून ग्रह, यूरेनस है. यह अपनी धूरी पर लगभग 90 डिगरी जुकाव के साथ घूमता है, इसलिए इसे लेटा हुआ ग्रह कहा जाता है. यूरेनस के चारों और चमकदार चीजें, नासा ने हाल ही में जेम्स वेब स्पेस टेलिस्कोप से यूरेनस की कुछ तस्वीरें ली गई हैं, जिसमें यूरेनस के चारों और चमकदार चीजें नजर आ रही हैं. 215 डिग्री है इस ग्रह का तापमान. इस ग्रह का तापमान 215 डिग्री है. यहां शोलों से भी कोई फर्क नहीं पड़ता है. यहां इंसान भी बन जाएंगे. कुलफी कहां जाता है कि इस ग्रह पर अगर इंसान पहुँच जाए तो उनकी भी कुलफी बन जाए. अरून ग्र के रहस्यों का पता लगाने के बाद अब इस रो शुक्र ग्रह की ओर बढ़ने के लिए तयार है। अपने एक इंटरव्यू में इस रो चीफ एस सोमनाथ ने बताया कि शुक्रियान के पेलोड डेवलप हो चुके हैं। ये मिशन अपनी मन्जिल के काफी करीब है। इस रो से पहले यूरोपियन एजेंसी ने 2006 में वीनस मिशन, जापान ने 2006 में अकाट्सु की वीनस क्लाइमिट और्बिटर और नासा का पाकर सोलर प्रोब शुक्र ग्रह पर स्टडी कर चुका है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि शुक्र मिशन से भारतिय अंतरिक्ष इजेंसी इस रो को क्या हासिल होगा? मिशन शुक्रयान के पीछे इस रो का क्या मोटिव है? शुक्र को प्रिथवी का जुडवा ग्रह भी कहते हैं। शुक्र और मंगल की सनरचना प्रिथवी से मिलती जुलती है। लेकिन वहाँ जीवन क्यों नहीं है? ये जानने को पू पेनिट्रेटिंग रडार को सबसे जरूरी पेलोड बताया गया है। ग्रह पर तेज हवाएं चलती हैं। इसकी सनरचना अभी तक समझ से बाहर है। कुल 20,000 करोड तारे हैं। इनमें से हमारे सौर्य उर्जा में स्थित सूर्य भी एक तारा है, सूर्य गैसों से बना एक गोला है। सूर्य की गुरुत्वा कर्शन फोर्स प्रित्वी के गुरुत्वा कर्शन से 27 गुना अधिक है। सूर्य के केंद्र का तापमान अनुमानित 150 लाख डिग्री सेंटी ग्रेड है। अंतरिक्ष में कुल ग्रहों की संख्या नौ बताई जाती है। इन सभी ग्रहों की अपनी अपनी एक अलग खासियत है। कुछ ग्रह काफी गर्म तो कुछ काफी अधिक ठंडे, इसमें कुछ ग्रह काफी गर्म तो कुछ काफी अधिक ठंडे हैं। इसका कारण है किसी का सूर्य से अधिक दूर होना तो किसी का अधिक पास होना रंग बिरंगी दुनिया में कई रहस्य अंतरिक्ष की इस रंग बिरंगी दुनिया में कई रहस्य छिपे हुए है सौर मंडल में स्थित सभी ग्रह की अपनी एक विशेशता भी है किस ग्रह को लेटा हुआ ग्रह कहा जाता है ऐसा ही एक ग्रह है जिसे अंतरिक्ष का लेटा हुआ ग्रह कहा जाता है इस ग्रह का नाम अरून ग्रह युरेनस है यह अपनी धूरी पर लगभग 90 डिगरी जुकाव के साथ घूमता है इसलिए इसे लेटा हुआ ग्रह कहा जाता है Uranus के चारों और चमकदार चीजें NASA ने हाल ही में James Webb Space Telescope से Uranus की कुछ तस्वीरें ली गई हैं जिसमें Uranus के चारों और चमकदार चीजें नजर आ रही है 215 डिग्री है इस ग्रह का तापमान इस ग्रह का तापमान 215 डिग्री है यहां शोलों से भी कोई फर्क नहीं पड़ता है यहां इनसान भी बन जाएंगे कुल्फी कहां जाता है कि इस ग्रह पर अगर इनसान पहुँच जाए तो उनकी भी कुल्फी बन जाए अरून ग्रह की खोज किसने की थी इस ग्रह पर एक दिन 17 घंटे 14 मिनट का होता है यह प्रिथवी से 4 गुना बड़ा है इसकी खोज 1780 में प्रिथवी सूर्य के चारों और घूमती रहती है प्रिथवी की दूसरी गती जो सूर्य के चारों और कक्ष में होती है उसे परिक्रमन कहा जाता है इस स्पीड का अंदाजा लगाया जाए तो सूर्य के चक्कर में प्रिथवी 30 किलोमीटर प्रति सेकंड के हिसाब से घूमती है जो काफी तेज है क्या आप जानते हैं प्रिथवी के घूमने की स्पीड कितनी है प्रिथवी 1000 माइल्ज यानी 1600 किलोमीटर की स्पीड से घूमती है हालां कि प्रिथवी पर बैठे लोगों को इतनी तेज स्पीड का बिलकुल अंदाजा नहीं हो पाता है वहीं सूर्य के चारों और लगाने वाले चक्कर की बात करे तो इस चक्कर को 365 दिन 6 घंटे और 9 मिनट लगते है प्रिथवी अपने अक्ष पर पश्चिम से पूरब की ओर घूमती रहती है जिसे प्रिथवी की दैनिक गती कहते हैं एक घूर्णन पूरा करने में प्रिथवी 23 घंटे 56 मिनट और 4 योज 9 सेकंड का समय लेती है प्रिथवी की दैनिक गती की वजह से ही दिन और रात होते हैं इस एक चक्कर में प्रिथवी 460 मीटर प्रति सेकंड के हिसाब से घूमती है वायू मंडल में पक्षी, हवाई जहाज, आदी जो भी चीजें उड़ती हैं वे सब भी वायू मंडल के साथ साथ उसी गती से घूमती है प्रिथवी अपनी धुरी पर 1600 किली लिनो करपिच की गती से घूमने एक चक्कर प्रति 24 घंटे के साथ साथ सूर्य के चारों और भी लगभग 24,000 किपी की गती से घूमती एक चक्कर प्रतिवर्ष है सूर्य के चारों और चक्कर लगाने पर प्रिथवी पर साल बदलते हैं सूर्य का एक चक्कर लगाने में प्रिथवी को 365 दिन 6 घंटे और 9 मिनट लगते हैं सूर्य के चक्कर में प्रिथवी 30 किलोमीटर प्रतिसेकंड की गती से घूमती है, जो काफी तेज है। ब्रम्हांड इतना विशाल है कि इसकी दूरी किलोमीटर में नहीं नाप सकते। इसलिए ग्रहों और तारों की दूरी नापने के लिए हमें एक अलग मात्रक की जरूरत होती है, जिसे हम प्रकाश वर्ष कहते हैं। आईए, जानते हैं इसका क्या है अर्थ। एक प्रकाश वर्ष मतलब कितना किलोमीटर डॉट ब्रह्मांड में मौजूद तारों, ग्रहों या आकाश गंगाओं की दूरी नापना आसान नहीं। इसलिए एक ऐसा मापक बनाया गया है जिससे आसानी से इसे नापा जा सके। इसे ही प्रकाश वर्ष कहते हैं, लेकिन क्या आप प्रकाश वर्ष का सही मतलब जानते हैं? इसी टर्म का ही प्रयोग क्यों किया जाता है? स्पेस में दूरी मापने के लिए खगोल शास्त्री और किन मानकों का इस्तिमाल करते हैं। ब्रम्हान में असंखे तारे मौजूद हैं, लेकिन ये एक समान दूरी पर नहीं है। प्रकाश की रफ़तार कितनी है? प्रकाश 3,00,000 km प्रति सेकंड की रफ़तार से चलता है। इस तरह एक मिनट में यह 1,11,60,000 km चलता है, जबकि एक साल में यह 9.46,000,000 km की दूरी तै करता है। प्रकाश की गती से कोई चले तो एक सेकंड में धर्ती की भूमध्य रेखा पर 7.5 बार चक्कर लगा सकता है। एक और बात परसिक प्रकाश वर्ष से भी लंबी दूरी है। एक पारसिक 3.6 पारसिक के बराबर होती है। माना जाता है कि हमारी गैलेक्सी मिलकी वे में संभवता 400 अरब तारे हैं और इनका विस्तार लगभग एक लाख प्रकाश वर्ष के बराबर है। नमस्कार दोस्तों, आज हम एक बहुत ही रोमान्चक और रहस्य में विशय पर बात करेंगे, ब्रह्मान्ड, जो हम सभी के लिए अंजान है, लेकिन उसमें कुछ अद्भुत रहस्य है, जो आपको हैरान कर देंगे। अनंतता का रहस्य ब्रह्मांड का एक अद्भुत रहस्य है उसकी अनंतता हम जानेंगे कैसे ब्रह्मांड लगातार बढ़ता जा रहा है और इसका क्या आर्थ है काल की अनंतता क्या काल वास तव में एक अनंत और अद्रिश्य तत्व है हम जानेंगे कैसे काल का खोजना ब्रह्मांड के सबसे गहरे रहस्यों में से एक है अद्रिश्य ब्रह्मा क्या है वह नजर नहीं आने वाला ब्रह्मा जो हमारे सामने है इस रहस्य मईतत्य को हम खोजेंगे तारा मंडल हम जानेंगे कैसे ब्रह्मांड में छिपे तारों का सम्रिद्ध से भरा होता है हैं 5. गूंथा हुआ समय ब्रह्मांड का समय एक गूंथा हुआ पत्ता है हम जानेंगे इस गूंथे के पीछे छुपे रहस्यों को 6. भूतपूर्व ब्रह्मांड क्या हमारे पहले से ही एक भूत-पूर्व ब्रह्मान था? हम इस तथ्य की खोज में निकलेंगे. अंत्रिक्ष में अग्यय उर्जा ब्रह्मान में छुपी अग्यय उर्जा को हम कैसे पहचान सकते हैं? यह रहस्य हमें हैरान कर देगा. Ode 8 Black Holes का रहस्य क्या होते हैं Black Holes और उनके आस-पास के रहस्यों का परदा फाश करेंगे? ब्रह्मान का असली आकार क्या है ब्रह्मान का असली आकार? क्या वह वाकई अनंत है? Then अंतिम सवाल हम आखिरी सवाल पर पहुंचेंगे क्या हम अपनी मौजूदगी को ब्रह्मान में कैसे स्थापित कर सकते हैं? इस यात्रा में हमने ब्रह्मान के रहस्यों को छूने का प्रयास किया है और मुझे पूरा यकीन है कि आप इस सफर को भी उतना ही मज़ेदार पाएंगे जितना की मैंने किया है अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आप हमारी और भी रोमान्चक यात्राओं में शामिल हो सकें आपके साथ इस अद्भुत ब्रह्मान के सफर में होकर मुझे बहुत आनंद हुआ धन्यवाद और फिर मिल मिलेंगे एक नए रहस्यमाई वीडियो में नमस्कार